The Kerala story बत्तीस हजार लड़कियों के गायब होने की कहानी फिल्म में Adah Sharma ने मुख्य भूमिका निभाई है। फिल्म में बत्तीस हजार लड़कियों के केरल से गायब होने का दावा किया गया है। इस आंकड़े पर सवाल खड़े हो रहे हैं। फिल्म क्रिएटर का दावा है कि फिल्म की कहानी सच्ची घटनाओं पर आधारित है, पर क्या किसी राज्य से बत्तीस हजार लड़कियां धर्म बदलकर आतंकी संगठन में शामिल हो जाएंगी तो किसी को पता नहीं चलेगा। फिल्म के ट्रेलर में दिखाया गया है कि लड़कियों को पूरी प्लानिंग के साथ फंसाया गया है। पहले उन्हें इस्लाम के करीब लाया जाता है, फिर लव जिहाद के जरिए मुस्लिम लड़के उनसे शादी करते हैं और फिर नर्स बनने के लिए उन्हें विदेश भेज दिया जाता है, जहां वो इसिस के चंगुल में जा फंसती है। ट्रेलर के आते ही हंगामा हो गया। इस ट्रेलर पर लोग अपने अपने रिएक्शन दे रहे हैं। रेगुलर नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट और वायरल वीडियो की लिंक दी हुई है, उन्हें जरूर देखें। This news presented by TW11 News.